Hello students and welcome to your own channel Anita Shiksha. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Anita Shikasha पर। आज हम पढ़ने वाले हैं 10th class की RBSE and CBSE की इंग्लिश की टेक्स्ट बुक जिसका नाम है First Flight, और उसकी Poem Dust of Snow जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी हुई है उसके क्वेश्चन आंसर्स जो मैं आपको हिंदी में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है, हम फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। What is dust of snow, यानी कि इस कविता में डस्ट ऑफ स्नो किस चीज़ को कहा गया है, यानी बर्फ़ की धूल क्या है। Dust of snow is a collection of tiny particles of snow resting on the upper part of an object और a creature after a snowfall. यानी कि बर्फ़ की जो धूल है वो छोटे-छोटे बर्फ़ के कणों का एक समूह है जो बर्फ़ के गिरने पर किसी वस्तु या किसी प्राणी या जीव के ऊपरी भाग को ढक देता है, उस पर जमा हो जाता है, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what does the poet say has change his mood, यानी कवि क्या कहता है कि उसका जो मूड है वो किस चीज़ ने बदल दिया। When the crow shook down on him the dust of snow from the hemlock tree, it has changed the poet's mood. यानी जब कौवे ने हेमलॉक वृक्ष के ऊपर से बर्फ़ की धूल को हिलाकर उसके ऊपर गिराया तो उससे कवि का जो मूड है वो बदल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how has the poet's mood change, यानी कि कवि का मूड जो है वो कैसे बदल गया। Before the change of mood the poet was idling away his time, but after the change of mood he made use of his time and his sad mood change into happy mood. यानी मूड के बदलने से पहले कवि अपने समय को फालतू में व्यर्थ कर रहा था, खराब कर रहा था, बर्बाद कर रहा था, ऐसे कह सकते हैं। लेकिन जब उसका मूड बदला तो मूड के बदलने के बाद उसका समय जो है उसको उसने सदुपयोग किया और उसका ख़राब मूड से अच्छे मूड में चेंज हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does Robert Frost present nature in the poem, यानी कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट इस कविता में प्रकृति को कैसे दर्शाते हैं, किस प्रकार प्रस्तुत करते हैं। Robert Frost present nature in artistic and symbolic way, यानी कि इस कविता में रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो हैं वो प्रकृति को एक कलात्मक और संकेतात्मक तरीके से प्रस्तुत करते हैं। What is a hemlock tree, यहाँ पे दो बार इज लिखा है, आप एक बार देख पढ़िएगा इसको। What is a hemlock tree, यानी हेमलॉक वृक्ष क्या है। Hemlock is a poisonous tree with small white flowers. Hemlock एक जहरीला पेड़ है जिसके ऊपर सफ़ेद रंग के छोटे-छोटे फूल खिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, what do the crow and hemlock represents joy और sorrow in the poem of Dust of Snow, यानी कि ये जो कविता है इसके अंदर जो कौवा और हेमलॉक ट्री है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं? खुशी को रिप्रेजेंट करते हैं या दुख को रिप्रेजेंट करते हैं? Crow and hemlock represent sorrow. दोनों ही चीज़ें, कौवा भी और हेमलॉक ट्री भी, दोनों ही दुख को रिप्रेजेंट करते हैं। The crow represents the dark and sorrowful side of nature and the hemlock represents the poisonous side of nature. क्योंकि जो कौवा है वो प्रकृति के अंधकार में और दुखपूर्ण पक्ष को व्यक्त करता है और हेमलॉक जो है वो प्रकृति के जहरीले पक्ष को व्यक्त करता है। Man faces both these things in different और in same time in his life. मनुष्य जो है वो अपने जीवन में एक या अलग-अलग समय में इन सब का सामना करता है। The dust of snow stands for the ray of hope. It makes the poet active once again and helps him to change his mood. कि जो डस्ट ऑफ स्नो है यानी बर्फ़ की जो धूल है वो दुखपूर्ण विचारों को कवि के मन से हटाने की ओर इंगित करता है। यह उन विचारों को हटा देती है, यानी कि यह कवि के मन के भावों को बदलाव में व्यक्त करती है। What is the main theme of the poem Dust of Snow? Dust of Snow जो कविता है उसका मुख्य विषय वस्तु क्या है? There are some simple actions that leave a great impact on human mind. The fall of dust of snow change the poet's mood. कुछ सामान्य कार्य, कुछ ऐसी चीज़ें जो मानव के मन पर गहरा प्रभाव डाल देती हैं, वैसे ही बर्फ़ की धूल का गिरना कवि के मन को बदल देता है, उसका चेंज हो जाता है मूड, जो सैड मूड था वो अच्छे मूड में बदल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does the poet present nature in this poem? इस कविता में कवि ने प्रकृति को किस तरह से प्रस्तुत किया है? The poet presents nature in this poem is a mood changer. His sad thoughts are change with the simple act of nature. ये जो कविता है इसमें कवि ने प्रकृति को मन के भाव बदलने वाले के रूप में प्रस्तुत किया है। उसके दुखपूर्ण विचार प्रकृति के एक सामान्य से काम से यानी कार्य से बदल गए हैं, उसका मूड अच्छा हो जाता है। What does the dust of snow indicates? यानी कि ये जो कविता है इसमें डस्ट ऑफ स्नो जो है यानी बर्फ़ की धूल, वो किसकी ओर इंगित करती है, क्या दर्शाती है? The dust of snow indicates the fall down of sad pessimistic thoughts from the mind of the poet. यानी कि बर्फ़ की धूल जो दुखपूर्ण विचारों को कवि के मन से हटाने की ओर इशारा करती है। इट रिमूव्स नेगेटिव आइडियाज़, वो उसके मन से उन विचारों को हटा देती है जो ख़राब हैं, नेगेटिव हैं। It indicates the change of mood of the poet, और ये कवि के मन के भावों के बदलाव को व्यक्त करती है। How can you say that the poet is very sensitive? आप कैसे कह सकते हो कि जो कवि है हमारी इस कविता में वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। सेंसिटिव का मतलब होता है संवेदनशील। Sensitive man is affected with every action. ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि जो सेंसिटिव व्यक्ति होता है यानी संवेदनशील व्यक्ति होता है वो हर काम से प्रभावित होता है। The simple act of nature did so on the mood of the poet, that is why he is very sensitive. और प्रकृति के एक सामान्य से काम ने ही कवि के मन को के साथ ऐसा किया, उसके मन को बदल दिया, अच्छे मूड में बदल दिया। इस कारण से वह बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील व्यक्ति है। आई होप आपको ये क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इससे पहले भी मैंने आप लोगों को कुछ इसके क्वेश्चंस करवाए हैं कॉम्प्रिहेंशन एंड एप्रिसिएशन एक्सट्रैक्ट में, वो भी आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में फायर एंड आइस के क्वेश्चन आंसर्स यानी अग्नि और बर्फ़ के क्वेश्चन आंसर्स के साथ। अगर अभी तक आपने कविता नहीं पढ़ी है दोनों तो आप 10th क्लास की प्लेलिस्ट में मेरे चैनल पे जाके पढ़ सकते हैं। अब तक मैंने आप लोगों को सेवन चैप्टर्स कंप्लीट करवा दिए हैं। आपके five chapters first flight book के कंप्लीट हो चुके हैं। उसके अलावा आपकी फुटप्रिंट्स विदाउट फीट बुक के भी चार चैप्टर्स में करवा चुकी हूँ जो आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। A letter to God chapter one, Nelson Mandela chapter two, two stories about flying में दो पार्ट हैं, हिज फर्स्ट फ्लाइट और second part the black aeroplane. Fourth chapter है आपका from the diary of Anne Frank और फिफ्थ चैप्टर है आपका the hundred dresses part one and part two. ये सब चैप्टर्स आपको Anita Shikasha चैनल के 10th क्लास के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। और पोएम्स में भी dust of snow, fire and ice, a tiger in the zoo and how to tell wild animals, ये चारों कविताएं भी आपको मिल जाएंगी, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। सेकंड जो आपकी बुक है फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, उसका chapter number two a thief story, chapter number five footprints without feet, chapter number nine जो है आपका भोली और chapter number ten the book that save the earth, ये भी आपको उसमें with question answers and summary line to line explanation के साथ अवेलेबल हैं, आप पढ़ सकते हैं। पढ़ते रहिए, सेफ रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you, have a nice day. और अगर आपको चैप्टर अच्छा लगता है, पढ़ना अच्छा लगता है इस चैनल पे, तो जाने से पहले इस चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगे आने वाले और जो चैप्टर्स हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। Thank you.